Hello friends and my all dear students, welcome to all again in biology classes. And friends, this is part 4 of agriculture important one liner questions. Friends, इससे पहले हमने थ्री पार्ट्स वन लाइनर के अपलोड कर दिए हैं, तो आप हमारी एग्रीकल्चर स्टडी प्लेलिस्ट में जाकर तीनों पार्ट देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये जो हमारी वन लाइनर सीरीज़ चल रही है, ये सारी ये सीरीज़ इन सभी जो बोर्ड हैं इनके एग्जामिनेशंस के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है और इनके थ्रू कराए गए जितने भी एग्जामिनेशंस हैं उनमें ये आए हुए क्वेश्चंस हैं। तो अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए ताकि आपकी एग्जामिनेशन परफॉर्मेंस अच्छी हो जाए। अगर आपको ऑनलाइन प्रिपरेशन चाहिए एग्रीकल्चर का या बायोलॉजी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, आज का हमारा जो वन लाइनर सीरीज़ है ये हमारा टीलेज का कुछ पोर्शन बचा हुआ था और फील्ड क्रॉप का, तो उस पर है। तो स्टार्ट करते हैं। रिज प्लफ इज़ यूज्ड, तो रिज प्लफ जो है वो किस लिए यूज़ करते हैं? तो अर्थिंग अप के लिए यूज़ करते हैं और रिज एंड फरो बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो पॉइंट याद रखना कि जो रिज प्लफ है उसका यूज़ हम अर्थिंग अप यानी कि मिट्टी चढ़ाने के लिए एंड रिज एंड फ्रो बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो रिज प्लफ का यूज़ हम रिज एंड फ्रो बनाने के लिए और अर्थिंग अप के लिए यूज़ करते हैं। अब आपके अच्छे से याद हो गया होगा। इसके बाद नेक्स्ट है स्टार वीडर। स्टार वीडर एक इक्विपमेंट होता है जिसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, वीड करते हैं, ठीक है, वीडिंग करते हैं। तो स्टार वीडर यूज़ होता है ड्राई लैंड्स में वीडिंग करने के लिए एंड ग्राउंडनट फील्ड में वीडिंग करने के लिए। तो याद रखना, स्टार वीडर का यूज़ हम ड्राई लैंड में वीडिंग के लिए यूज़ करते हैं और ग्राउंडनट में वीडिंग के लिए यूज़ करते हैं। Okay, disc plough is used for, disc plough किस लिए यूज़ किया जाता है? डीप प्लफिंग के लिए ग्रासेस फील्ड में। तो ग्रासेस फील्ड में डीप प्लफिंग के लिए डिस्क प्लफ यूज़ किया जाता है। ओके, इसके बाद है the secondary tillage implements are, most important question है। कल्टीवेटर है, हैरो है, हो है, प्लैंकर है, रोलर है। सारे नाम आपको याद रखने हैं कि सेकेंडरी टिलेज के इम्प्लीमेंट्स कौन-कौन से हैं। इसके बाद the optimum range of available soil moisture for convenient and effective ploughing. Ploughing करने के लिए सॉइल का मॉइस्चर परसेंटेज कितना होना चाहिए, ठीक है, याद रखना कि इफ़ेक्टिव प्लोइंग करने के लिए सॉइल का मॉइस्चर की ऑप्टिमम रेंज कितनी होती है, तो याद रखना 50 से 75 यानी 50 टू 75% मॉइस्चर सॉइल में होना चाहिए। Ideal condition of soil for crop growth, एक ऐसी आइडियल कंडीशन बताओ क्रॉप की ग्रोथ के लिए, तो वो क्या मेथड है, सीड बेड मेथड। तो आपको याद रखना है कि सीड बेड मेथड में क्रॉप ग्रोथ अच्छी होती है, ठीक है। इसके बाद Conventional tillage involve, conventional tillage में क्या-क्या यूज़ होता है? तो मिनिमम टीलेज हम कन्वेंशनल टीलेज में यूज़ करते हैं, जीरो टीलेज यूज़ करते हैं और कंजर्वेशन टीलेज यूज़ करते हैं। पॉइंट याद रखना कि कन्वेंशनल टीलेज में हम क्या-क्या इन्वॉल्व करते हैं, तो minimum tillage practice, zero tillage practice और कंजर्वेशन टीलेज प्रैक्टिस को हम कन्वेंशनल टीलेज में इंक्लूड करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, ओके, द टीलेज एम्स, एक minute, the tillage aims to reduce tillage to the minimum necessary for ensuring a good seed bed, rapid germination, satisfactory stand and favourable growing condition. तो ऐसा कौन सा टीलेज है जो टीलेज प्रैक्टिस को मिनिमम से मिनिमम रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग लेके चलता है और उसकी हेल्प से गुड सीड बेड बनती है, रैपिड जर्मिनेशन हो जाता है, फेवरेबल कंडीशंस मिल जाती है ग्रो करने के लिए, तो ऐसा टीलेज है मिनिमम टीलेज। पॉइंट याद रखना कि एक ऐसा टीलेज जिससे गुड सीड बेड प्रिपरेशन हो जाए, रैपिड जर्मिनेशन हो जाए, ठीक है, रैपिड और फेवरेबल ग्रोथ कंडीशन मिल जाए, तो वो टीलेज कौन सा होता है? वो होता है मिनिमम टीलेज। ओके, इसके बाद है harrow are used for, harrow का यूज़ किस लिए करते हैं? Preparation of seed bed, seed bed preparation के लिए करते हैं और वीड को डिस्ट्रॉय करने के लिए करते हैं। नेक्स्ट है mechanisation index is found highest in, ये सबसे ज़्यादा जो मैकेनाइजेशन इंडेक्स है वो किस में मिलता है? तो वो मिलता है वीट क्रॉप में। मैकेनाइजेशन इंडेक्स का मतलब ज़्यादातर मशीन का यूज़ किस क्रॉप के लिए किया जाता है, तो वो ये है मैकेनाइजेशन इंडेक्स सबसे ज़्यादा किस में होता है? व्हीट क्रॉप में होता है, आपको याद रखना है। The tillage operation done to create a good seed bed for proper seeding planting. इसने कहा है कि जो टीलेज ऑपरेशन है, ठीक है, वो किया जाता है क्रिएट करने के लिए गुड सीड बेड, ठीक है, प्रॉपर सीडलिंग के लिए, तो वो सीड, आ, वो टीलेज कौन सा होता है? सेकेंडरी टीलेज। तो यहाँ पर आपको पॉइंट ऐसे याद करना है कि एक ऐसा टीलेज ऑपरेशन जो कि गुड सीड बेड के लिए किया जाता है, जिससे क्या हो सके, प्रॉपर सीडलिंग और प्लांटिंग की जा सके, तो ऐसा टीलेज होता है क्या? सेकेंडरी टीलेज। ओके, इसके बाद नेक्स्ट है फील्ड क्रॉप। अब हमारा फील्ड क्रॉप स्टार्ट हो गया है। Botanical name of and family of paddy, Oryza sativa botanical name है, फैमिली है Poaceae. The botanical name and family of wheat, Triticum species and family is Poaceae, ये सारे कॉमन है। The botanical name of maize is Zea mays. Botanical name of sorghum is Sorghum bicolor. Botanical name of two rod barley and six rod barley is Hordeum distichum.
Distichum and Hordeum vulgare respectively. ठीक है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है, दोबारा से देख लीजिए, botanical name of two rowed barley and six rowed barley. तो टू रो बार्ले यानी कि जो टू रो में बोया जाता है बार्ले तो वो है हार्डियम डिस्टिचॉम, ओके। और जो सिक्स रो में बोया जाता है, एक मिनट, जो सिक्स रो में लगाया जाता है वो है हार्डियम वल्गेरी, ठीक है। The botanical name of Kabuli white chickpea, ठीक है, तो काबुली चने का नाम होता है Cicer kabulianum. Botanical name of desi brown chickpea, काले चने का नाम होता है Cicer arietinum. Early maturing pigeon pea arhar is Cajanus cajan flavus. तो अर्ली मैच्योरिंग पीजन पी अरहर का नाम है Cajanus cajan flavus. Latest botanical name of moong green gram is Phaseolus aureus. तो ये लेटेस्ट, एक मिनट, ये लेटेस्ट नेम है मूंग का, ग्रीन ग्राम का, Phaseolus aureus. Botanical name of field pea Pisum sativum arvense. Botanical name of garden pea Pisum sativum हार्स, ये याद रखना आपको clear. Botanical name of field pea Pisum sativum arvense और botanical name of garden pea Pisum sativum hortense. Latest botanical name of urad bell, urad black gram is Phaseolus mungo. तो ये इसका उर्द का लेटेस्ट बोटेनिकल नेम है। The botanical name of soybean is Glycine max. तो सोयाबीन का सभी को पता है Glycine max. The botanical name of sunflower is Helianthus annuus. Okay, तो फ्रेंड्स ये आज के हमारे 24 क्वेश्चंस थे पार्ट 4 के। तो आपको ये सभी क्वेश्चंस कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि सभी को ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल सकें। ओके, और अगर आप लोगों को ये हमारी इस तरह की वीडियोस अच्छी लगती हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। और अगर आपको कोई भी टॉपिक स्पेशली एग्रीकल्चर या बायोलॉजी का चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम आपके लिए वो वीडियो अपलोड कर देंगे। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.